Hello everyone so my name is Kuldeep Singh Rathore and welcome in the channel. Guys कई सारे ऐसे स्टूडेंट थे जो आ, कहीं ना कहीं ये डिमोटिवेट होते हैं सर पीएसयू की वैकेंसी आई आती ही नहीं है तो कैसे क्या करें कैसे प्रिपेयर करें? तो गाइज़ मैंने आपको पहले ही बोला था कि नेक्स्ट 1.5 ईयर में पीएमओ ऑलरेडी अनाउंस कर चुका है कि 10 लाख रिक्रूटमेंट होने वाला है और उसमें से कई वैकेंसी पीएसयू में भी रहने वाली है। कई बच्चों ने मेरे से उसके बाद भी पूछा कि सर ऐसा होगा गेट 2020-22 से जो मेजर पीएसयू आती है जैसे ONGC, एनटीपीसी, आईओसीएल इनमें भी सर अभी तक तो रिक्रूटमेंट नहीं हुआ है। तो मैं बता रहा हूँ कि अभी देखिए गेट 2022 ONGC से भी आपका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ चुका है, रिलीज हो चुका है और काफ़ी अच्छे नंबर ऑफ वैकेंसी आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। अगर आप टोटल देखेंगे 871 वैकेंसी आपको टोटल यहाँ पे देखने को मिल रही है सारी ब्रांचेस को मिला के, जिसमें काफ़ी वैकेंसी मैकेनिकल के लिए भी है एंड काफ़ी अच्छा नंबर है। और अभी बाकी जो पीएसयू के पेंडिंग है वो भी होंगे। और गाइस गेट 2020-23 की जो वैकेंसी है वो तो डेफिनेटली टाइम पर ही आने वाली है, बिकॉज अगर ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री की जो वैकेंसी के बारे में आप बात करो, पीएमओ का जो इफेक्ट है वो डेफिनेटली उस पर पड़ेगा। इसी का एक रीज़न है कि अभी तक 10 से 12 पीएसयू ने जैसे ही गेट का फॉर्म रिलीज हुआ तुरंत सारे नोटिफिकेशन रिलीज कर दिए हैं और आगे भी आपको बहुत सारे नोटिफिकेशन देखने को मिलेंगे। तो आप इसी तरीके से तैयारी करते रहिए एंड डेफिनेटली इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। 25 सितंबर को आपके लिए एक अलग ही लेवल का सरप्राइज आने वाला है, तो be ready for that guys and see you soon.